शुक्रिया। पहले तो सबको Diwali की शुभकामनाएं। Diwali का त्यौहार हिंदू कम्युनिटी के अंदर बहुत बड़ा त्यौहार माना जाता है, जिसके अंदर मैं हमेशा ये बात करता हूं कि बड़े दिन जो है, चाहे ईद हो, चाहे Diwali हो, चाहे होली हो, चाहे क्रिसमस हो, उन दिनों की एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस होती है लोगों की ज़िंदगी में। ऐसे Diwali हिंदू कम्युनिटी का सबसे बड़ा त्यौहार है, जिसको हम जुल्म के खिलाफ सच की जीत मानते हैं, जिसको हम अंधेरे अंधेरे के खिलाफ रोशनी मानते हैं। इस वजह से इसको दीपावली कहा जाता है, दीप का दिन, जिसको हम झूठ के खिलाफ सच की जीत कहते हैं। और इन बड़े दिनों के ऊपर जो आदमी नेक काम कर सके, उन दिनों की बहुत ज़्यादा एक इम्पोर्टेंस होती है। आज मैंने ज़रूरी समझा कि Diwali के त्यौहार के ऊपर मैं आपके साथ मुखातब हूँ, वो इस वजह से कि कल मैं वैसे अमूमन टीवी तो नहीं देखता, स्पेशली जब घर पे बैठा हुआ होता हूँ, इस वजह से कि जब देखता हूँ कि टीवी के ऊपर जो हमारे कुछ लोग पार्लियामेंटेरियन जिस लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं, तो मुनासिब नहीं समझता कि उन चैनल्स को जो है वो हम अपने घर के अंदर देखें। मगर कल अचानक से मैंने टीवी खोली तो डीजी आईएसपीआर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और शाह महमूद कुरैशी साहब फॉरेन मिनिस्टर वो भी साथ में बैठे हुए थे। मैंने उनको गौर से सुना। गौर से सुनने के बाद मैंने अपनी उसी बात को दोहराया कि मैं हमेशा ये कहता हूं कि हमारी मदरलैंड, हमारा प्यारा मुल्क हमारे मुहाफ़िज़ों के हाथ में महफूज है। और मुझे कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन के ये ज़रूर लगा कि दुनिया का कोई भी ममालिक, चाहे पड़ोसी मुल्क, हमारे मुल्क को जो भी निशाना बनाना चाहेंगे वो खुद भी इसका निशाना बनेंगे, मगर कम से कम हमारी पाक अफवाज हर किस्म का मुकाबला करने के लिए तैयार थी, तैयार है और तैयार रहेगी। और जैसे हमारी इंटेलिजेंस इदारे जिसके ऊपर हमें फ़ख्र है और दुनिया के इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी फ़ख्र है कि पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस इदारे हैं वो बहुत मंजे हुए हैं। और कल किस जिस किस्म से जनरल इफ्तिखार बाबर साहब ने, डीजी आईएसपीआर ने एक डोजियर के साथ, प्रूफ के साथ जो इन्वॉल्वमेंट दिखाई, मैं समझता हूं कि इंटेलिजेंस इदारे हमारे चौकस थे, चौकस रहेंगे और चौकस हैं। मगर फिर भी ये हमारे मसले का हल नहीं है। मैं एक साल पहले जब पुलवामा का अटैक हुआ था, मैं इंडिया गया, मैंने नरेंद्र मोदी साहब से भी मिला और मेरी सुषमा स्वराज साहबा से कोई 35 मिनट की वन वन मुलाकात हुई। और जब उसने पुलवामा के हवाले से पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया, मैंने उसी टाइम पे भी उनको कहा कि मैं अपनी इंटेलिजेंस इदारों को भी जानता हूं, मैं अपने चीफ हमारी पाक आर्मी के जनरल बाजवा साहब को भी जानता हूं और मैं उनसे मिलता रहता हूं। उनकी थ्योरी ये है कि अब तिहत्तर सालों में बहुत कुछ हो गया, अब हमें बैठ के मसलों का हल करना चाहिए। और हिस्ट्री जो है ना वो सीखने के लिए होती है। आपने साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया को भी देखा कि आज वो भी किस तरीके से, मतलब कितना अरसा उनका आपस में तनाज़ा रहा, मगर हल क्या हुआ? तो हर चीज का हल जो है वो टेबल टॉक के ऊपर होता है। मगर उन्होंने एक बात की सुषमा स्वराज साहबा ने, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की, कि नहीं आपकी इन्वॉल्वमेंट है। मैंने उस टाइम पे ये उनको यकीन दिलाया कि हमारी नहीं पुलवामा के अंदर इन्वॉल्वमेंट थी और नहीं आगे किसी ऐसे इंसिडेंट में इन्वॉल्वमेंट होगी, मगर हमारे पास भी आपके हवाले से बहुत ज्यादा प्रूफ है। आप एक ऐसी कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाएं, दोनों तरफ से कोऑर्डिनेशन कमेटी बने और आपके पास कोई भी ऐसे डोजियर हो आप वो दें, हम उसका आपको जवाब देंगे और आप हमारी पास जो सबूत हैं आप उसका जवाब दें। हवा में बातें नहीं करें। ऐसे पाकिस्तान को दुनिया के सामने आके शोर करके आप कहें कि पाकिस्तान एक टेररिस्ट कंट्री, ऐसा नहीं है। पाकिस्तान ने टेररिज्म के खिलाफ लड़ा है, पाकिस्तान ने अस्सी हजार जानें कुर्बान की हैं, मगर आप उन कुर्बानियों के बदले अगर पाकिस्तान को कहेंगे कि टेररिस्ट कंट्री है, कभी फैटफ में, कभी जीएसपी प्लस में, कभी इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम के फोरम के ऊपर, मैं समझता हूं ये चीजें हमें इन बड़े दिनों के ऊपर जहां पे सच बोलने की हमें तलकीन की गई है, इन दिनों के ऊपर ये बातें करके हम अपनी धर्म के प्रचार को भी समझने से काफिर हैं।
हमें अपने धर्म के रास्ते के ऊपर चलना है। अगर इंडिया चाहता है कि मैं एक सेक्युलर होके और तरक्की करूँ तो उसको जवाहरलाल नेहरू की सोच के ऊपर आना पड़ेगा, उसको महात्मा गांधी की सोच के ऊपर आना पड़ेगा, मगर आज की तरह नहीं कि महसूस ये हो रहा है कि आज महात्मा गांधी की या जवाहरलाल नेहरू की नहीं इंडिया है, ये ये उनके कातलों के नक्शे कदम पे चल रही है इंडिया। किसने हमें सिखाया है कि किसी इंसान को तकलीफ में आप डालो? मैं आज से एक साल पहले शारदा पीठ टेम्पल के ऊपर गया था नीलम वैली में। मुझे जो लोग यहाँ पे जानते थे और मुझे जैसे मिले और उनका जो मोहब्बत और प्यार भरा जो मेरे साथ रवैया था और उनका जो मोहब्बत का पैगाम था वो ये था कि डॉक्टर साहब आप अपने गुड ऑफिस यूज करें और आप इस जम्मू कश्मीर और हमारे आज़ाद कश्मीर दोनों को आपस में मिलाएं। उस वक्त भी मैंने बात की थी कि टूरिज्म, ट्रेड और ट्रेवल, ये कम से कम इन दोनों के बीच में बगैर किसी डिस्टरबेंस के ये शुरू होना चाहिए। लोगों को मिलाना हमारा धर्म कहता है, लोगों को तोड़ना नहीं धर्म कहता है। मगर कल से जिस किस्म की मैं गोलाबारी देख रहा हूं, नन्हे हुए बच्चों को जिस तरीके से, ये हमारा धर्म नहीं सिखाता है। किसी बंदे को तकलीफ में दे के उसका साथ देना हमारा धर्म कहता है, मगर किसी को तकलीफ में दे के, तकलीफ में डाल के और आप उसके आवाज को बंद कर दें जैसे कश्मीर में हो रहा है, ये हमारा धर्म नहीं कहता। मैं आज भी समझता हूं कि डीजी आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद इंडिया के पास कोई जवाब नहीं था। जब उनके पास जवाब नहीं था तो फिर ऐसी गोलाबारी ये करते हैं कि नहीं, एक चीजों को डाइवर्ट करने के लिए। मगर ये चीजें डाइवर्ट नहीं होंगी अब, अब ये चीजें आगे बढ़ेंगी। मगर मैं समझता हूं कि दोनों मुल्कों का मसला है। अगर दोनों मुल्क एशिया के अंदर टाइगर बनाना बनना चाहते हैं, आए टेबल के ऊपर बैठे, एक दूसरे के साथ शेयर करें चीजें, मगर ये नहीं कि आप अफगानिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करके और आप इन्वेस्टमेंट करके पाकिस्तान को सबूताज और डिस्टेबलाइज करने के लिए आप उसके लिए यूज करें। आप अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इंडिया के अंदर गुर्बत के ऊपर इन्वेस्टमेंट करें। आप अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं कि तो आप अपनी फैसिलिटीज, लोगों के तकलीफों के लिए आप अपनी इन्वेस्टमेंट करें कि उन तकलीफों को कैसे कम करें। आज भी हमारे दोनों मुल्कों के अंदर बिलो पॉवर्टी लाइन लोगों का जो परसेंटेज है वो बहुत ज्यादा है। आज भी एजुकेशन के हवाले से हम दोनों मुल्क पीछे हैं, तो क्यों नहीं मिलके हम इस खित्ते को अमन का गहवारा बनाएं।
हमारा कल्चर एक, हमारी सोसाइटी एक, हमारी रिश्तेदारियाँ आपस में, हिंदू हिंदू से जुड़ा हुआ है, मुसलमान मुसलमान से जुड़ा हुआ है। जितने मुसलमान यहाँ पे रहते हैं पाकिस्तान में, उससे ज्यादा वहाँ पे रहते हैं। क्यों नहीं आपस में मिले? मगर आप कभी बलूचिस्तान के अंदर करें, कभी अजमल पहाड़ी हो, ये जितनी भी बातें कल की और ये मैंने सारी चीजें मैंने सुनी हुई है पहले भी। कराची के अंदर जब भी दहशतगर्दी होती थी तो उसके सारे इशारे उस तरफ मिलते थे। बलोचिस्तान के अंदर जब भी मिलती थी तो ऐसे ही मिलते थे। आपके सामने कुलभूषण की जो अपना जो उन्होंने खुद बयान माना है, तो इन सारी चीजों के बावजूद भी हम क्या चाहते हैं? मैं समझता हूं वक्त आ गया है, आए मिलके इस खित्ते की तरक्की के लिए बात करें, इस खित्ते के अमन के लिए बात करें, कश्मीर को उसका हक दें, आजादी राय दें। अब तो बहुत बड़ा इम्तिहान है जो बाइडन का भी, क्योंकि डेमोक्रेट्स हमेशा इंडिया के साथ रहते हैं कि इंडिया के अंदर डेमोक्रेसी और हम इंडिया के साथ हैं। अब कम से कम वो डेमोक्रेसी वो भी बताएँ कि वो क्या कहते हैं। दूसरी चीज, मैं आज भी कल भी मैं बैठा हुआ था तो कुछ एस्ट्रोलॉजिस्ट से डिस्कस हो रहा था, उन्होंने कहा कि जिन जिन मुल्कों ने, जिन जिन मुल्कों के हुक्मरानों ने जब भी अपनी हुक्मरानी के दौरान गलत फैसले किए हैं तो उनके असरात उनके मुल्क के ऊपर पड़ते हैं कि उनके ऊपर खुदा की रहमत या खुदा की तरफ से नहुसत उसके ऊपर आती है। मैंने पहले भी माजी में एक मरतबा बात की थी कि कोविड के हवाले से हमने कोई इतना अच्छा काम नहीं किया, हमसे ज्यादा इंडिया में काम हुआ, हमसे ज्यादा जो है वो सऊदी में काम हुआ, हमसे ज्यादा जो है वो अमेरिका में काम हुआ। मगर फर्क क्या था कि हमारे कैप्टन की जो नीयत थी वो गरीबों के लिए एहसास था, और जो नीयत आदमी की होती है, जो सच्चाई उसके लिए होती है, खुदा उसके ऊपर ब्लेसिंग करता है, और खुदा की ब्लेसिंग से उल्टा सीधा हो जाता है, सीधा उल्टा हो जाता है। तो आपने देखा कि कोविड में हमने किस तरीके से कामयाबी हासिल की, सिर्फ एक चीज की वजह से, अपने प्राइम मिनिस्टर की जो साफ नीयत थी, जिसकी वजह से खुदा ने रहमत दिखाई। मगर इंडिया ने बहुत बड़े लॉकडाउन किए, मगर एक तरफ कश्मीर के अंदर जुल्म होना, एक तरफ सेक्युलरिज्म को क्वेश्चन मार्क करके इंडियन सिटीजन एक्ट लेके आना, इन दोनों चीजों ने इंडिया के लिए एक ऐसी खुदा की तरफ से नौसत, एक भगवान की तरफ से एक ऐसी बुराई उसके ऊपर आई कि आज तक कोविड में इतनी जाने जाए। मुझे बहुत अफसोस है उस चीज का। मेरी हरिद्वार उधर है, हमारे बहुत ज्यादा अमरनाथ तीर्थ वगैरह वहां पे है। हम हर मुल्क की खुशहाली के लिए दुआ करते हैं, मगर भगवान के आगे सबको डरना चाहिए। जो हुक्मरान मालिक के आगे डरता नहीं है, उसको मेरे ख्याल में इन मराहिल से गुजरना पड़ता है। आपने अमेरिका में भी देखा, डोनाल्ड ट्रंप ने जितना अमेरिका को आगे लेके गया इकोनॉमिकली, उतना उन्होंने नफरतों के हिसाब से ये जो चीजें हुई जो गलत हुआ। आप देखें कि वहां पे भी कितनी कोविड की सूरत हाल खराब है। तो मैं आगे इंडिया, अमेरिका, सऊदी अरब, जो मेरी एस्ट्रोलॉजी है उसके मुताबिक मैं वहां पे बहुत ज्यादा सेटबैक देख रहा हूं, पीछे बहुत ज्यादा चीजें खराब होते हुए देख रहा हूं, माहौल खराब होते हुए देख रहा हूं। मैं समझता हूं आज के दिन के ऊपर कम से कम इंडिया, जहां पे हमारा एक ही कल्चर है, हमारे पड़ोसी मुल्क है, क्योंकि जब तक हम अपने पड़ोसी मुल्कों के साथ नजदीक होके तल्लुकात बेहतर हमारे नहीं बनेंगे तब तक हम एशियन टाइगर नहीं बन सकते। आज भी इंडिया और पाकिस्तान दोनों अगर एटमी पावर एक दूसरे के साथ तल्लुकात बेहतर बनाए तो मैं समझता हूं स्ट्रेटेजिकली जो पोजीशन इन दोनों मुल्कों की है बहुत दुनिया के अंदर एक सुपर पावर की तरह से तरक्की कर सकते हैं। पाकिस्तान की अफवाज के ऊपर पहले भी दुनिया उसको मान चुकी है। रशिया अगर मानता है कि अगर मेरा मुल्क टूटा सोवियत यूनियन, तो वो पाकिस्तान की वजह से टूटा। पाकिस्तान ने अमेरिका का साथ दिया और उन, उनकी उनकी फौज की वजह से हमने नुकसान पाया। और अगर इसराइल अगर कहता है कि मेरे जहाज गिरे, तो वो भी कहता है कि पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान ने पहले ही अपने आप को मनवाया हुआ है। तो आज भी ऐसे नहते हुए बच्चों के ऊपर गोलाबारी करना, मैं नहीं समझता कि हमारा धर्म हमें इस चीज की इजाजत देता है। मेरी आज भी कोशिश है, मैं आज भी कहता हूं इंडिया को कि जनरल इफ्तिखार बाबर की प्रेस कॉन्फ्रेंस और उनके एविडेंस दे के आपके पास, मुझे पता है जवाब नहीं है, कोई उसका जवाब नहीं है, मगर हम माजी को भुला के आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं। उसके लिए आपको अपने सही रास्ते के ऊपर लाना आना पड़ेगा, आपको कश्मीरों को उनका हक देना पड़ेगा, आपको एक दूसरे के साथ अच्छे तरीके से शेयरिंग करनी पड़ेगी। मगर अगर आज के बड़े दिन के ऊपर भी ये गलतियां रावण विभीषण ने जब रावण को बहुत समझाया तब भी रावण को समझ में नहीं आया, तो आखिर उनका भाई भी उनसे टूट गया। वक्त आएगा कि इंडिया के लोग जो है वो खुद आके बाहर कहेंगे कि नहीं, हमें ये नहीं चाहिए, इंडिया तो बहुत बड़ा है और हमें नफरत नहीं, हमें मोहब्बत चाहिए। तो ऐसे वक्त आने से पहले अगर हुक्मरान इन Diwali के बड़े दिन के ऊपर अगर उनको उनके अंधेरे के आगे अगर रोशनी आ गई है, उनको सही पता चल गया है, उनको सही राह देखने में आ रही है, तो मैं समझता हूं कि वो सही रास्ते के ऊपर आए और आके इस मुल्क को खित्ते का अमन का गहवारा बनाए, मिलके इस हम दुनिया के ऊपर राज करें। मैं पहले भी कह चुका हूं कि हमारी अफवाज हर किस्म का जवाब देने के लिए तैयार है। ये डर के मारे बात नहीं कर रहे हम, मगर एक बड़े दिन के ऊपर अमन का पैगाम दे रहे हैं। नहीं तो आपने देखा, मुझे आज भी जनरल आसिफ गफूर की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस याद है आईएसपीआर की कि 24 घंटे आप सरप्राइज का इंतजार करें, और वो सरप्राइज ऐसा था जो आपने खुद देख लिया कि कैसा, और उस सरप्राइज के साथ जो गुड गेस्चर है था वो भी आपने देख लिया कि किस तरीके से गुड गेस्चर के तौर पर उन्होंने पायलट को वापस किया। तो ये होती है, बड़ा वो होता है जो झुकता है, आकड़ तो मुर्दे की पहचान होती है। तो मैं समझता हूं आज भी आए मिलके इस खित्ते को अमन बनाए। एक अच्छी स्टेटमेंट आनी चाहिए, अच्छा ट्वीट आना चाहिए नरेंद्र मोदी की तरफ से कि मैं आज के दिन के ऊपर माजी को भुला के जो कुछ हुआ है हम आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं, कश्मीरियों को उसका हक देने के लिए तैयार हैं। आज के बाद हम सीज फायर बिल्कुल हम कोई आपस में गोलाबारी नहीं करेंगे, हम अक़वाम मुत्तहिदा की रेजोल्यूशन के ऊपर हम अमल करेंगे। ये चीजें उनका कद बढ़ा देगी, कम कम नहीं करेगी। मुझे पता है कि इस वक्त जो प्रूफ हमारे डीजी आईएसपीआर ने दी है, आपके पास कोई उसका जवाब नहीं है। नाम तक देना कि ये ये लोग आपके इन्वॉल्व हैं। मैंने ये कहा था मैडम सुषमा स्वराज को कि अगर आप पुलवामा के हवाले से हवा में बात नहीं करें, कोई भी आपके पास प्रूफ है आप थे, हम आपके साथ बैठने के लिए तैयार हैं, मगर उनके पास कोई डोजियर में प्रूफ नहीं था, कोई ऐसी चीज नहीं थी। मगर आज ये प्रूफ भी है हमारे साथ, फिर भी हम कहते हैं कि आपके साथ, वरना इंटरनेशनल कम्युनिटी अपना रोल इख्तियार करे। इंटरनेशनल कम्युनिटी कब तक खामोश रहेगी? ओआईसी के मसले के ऊपर जब ये फलस्तीन ओआईसी जो बनी फलस्तीन के इशू के ऊपर, वहां पे बात नहीं की। अक़वाम मुत्तहिदा जिस इंटरनेशनल ट्रीटी को इंप्लीमेंट कराने के लिए बनी है वो भी अगर खामोश रहेगी, सुपर पावर भी खामोश रहेगा, तो मैं समझता हूं कि वो अपना वक्त तो गुजार लेंगे, मगर खुदा जब जो बंदा अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी से हट जाता है, अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं निभाता, तो मालिक उसके ऊपर अपनी नाराजगी जो है अपनी नहुसत की शक्ल में दिखाता है और उस मुल्क को पीछे कर देता है। और मैंने आपको बताया कि जब भी जिस लोगों को तकब्बुर होता है, जिस हुक्मरान को तकब्बुर होता है वो हमेशा पीछे जाता है। आज फिर मैं मेरे लास्ट प्रोग्राम की तवस्सुत से मैं ये कहूँगा कि आज के हालात जो देखकर हमें इंटरनल यूनिटी को बरकरार रखना चाहिए। जब तक हमारी इंटरनल यूनिटी नहीं होगी तब तक हम अंदर से बाहर से हम वो गेम अपना नहीं कर सकेंगे। मैंने अपने लास्ट शो में भी कहा था कि हमने हमें एक ऐसा कंस्टिट्यूशन बनाना चाहिए कि हुक्मरान जो भी आए, जब भी चेंज होती रहे हुकूमत है, मगर हमारी फॉरेन पॉलिसी एक तसलसल से साथ जारी रहे। उसके लिए हर पॉलिटिकल पार्टी के वो गिने चुने हुए लोग जो फॉरेन पॉलिसी को समझते हो, वो ब्यूरोक्रेट्स, डिप्लोमेट्स जिन्होंने बाहर पाकिस्तान का नाम रोशन किया हो, पाकिस्तान की को अच्छे तरीके से अपना पाकिस्तान का जो मैसेज दिया हो, उसकी पॉलिसी को अपनाया हो, उनको आगे लेके आए, एक कंस्टिट्यूशन बनाए कि हम एक इंटरनल यूनिटी का मैसेज दें। मैं अयाज सादिक से पहले भी अपील करता था, आज भी अपील कर रहा हूं कि अपने उस गलत बयानी का अभी तक आपने बयान वापस नहीं लिया है। मैं समझता हूं आज आपको वो बयान लेना चाहिए। अभी तक भी नहीं लेंगे तो आखिरत में भी आपसे पूछा जाएगा और इस जन्म में भी आपसे पूछा जाएगा कि आपने मदरलैंड, हमारे मजहब में एक रिज्क देने वाली माँ और जन्म देने वाली माँ में कोई फर्क नहीं है। जो अपने माँ के साथ गद्दारी करता है वो कभी भी नहीं, मैं गद्दार तो नहीं कहूंगा, मैं तो कहूंगा हर बंदा मुहिब वतन है, मगर अपनी गलतियों का अजाला जरूर होना चाहिए। अगर किसी की टंग स्लिप हुई या गलत सोच में या जज्बात में आके अगर कोई अल्फाज कहे और वो एक दुखदायक अल्फाज हो तो कम से कम उनको वापस लेने से उसका कद बढ़ता है, वो झुकता नहीं है। तो इन अल्फाजों के साथ मैं आगे ये फिर दोबारा रिक्वेस्ट करूंगा कि आए इस मुल्क को, इस खित्ते को अमन का गहवारा बनाएं। आप सबकी मेहरबानी, शुक्रिया, thank you very much. बिल्कुल गलत बात है। आज भी हमारे सारे मंदिर, गुरुद्वारे, हर जगह पे सिक्योरिटी तैनात है और हम, मुझे कल से लेके आज तक कोई दस हजार के करीब मैसेज आए हैं और उन दस हजार मैसेज के अंदर नौ हजार पांच सौ मैसेज जो है वो मुझे मुस्लिम कम्युनिटी का आया है। हर मुल्क के अंदर लोग मोहब्बत और भाईचारे के साथ रहते हैं, चाहे इंडिया हो चाहे पाकिस्तान हो, मगर चंद पांच परसेंट एलिमेंट्स ऐसे मौजूद हैं यहाँ पे भी जो फोर्स्ड कन्वर्जन में इन्वॉल्व है, वहां पे भी जो कुछ जालमाना सोच रखते हैं। तो उसके लिए ये नहीं कहें कि लोगों का, मैं समझता हूं आज भी, मैं इंडिया के लोगों को नहीं कहता, इंडिया के लोग इंडिया में आज भी मुसलमान खुश रह रहे हैं, मगर स्टेट की पॉलिसी को कह रहा हूं कि स्टेट की पॉलिसियां दुरुस्त राह के ऊपर नहीं है।
मैं किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा कि इंडिया को क्रिटिसाइज करूँ या पाकिस्तान को। मैं समझता हूँ कि माजी के अंदर सब लोगों से गलतियाँ हुई हैं। बड़े दिन के ऊपर बड़ा जिगर करके एक दूसरे के साथ जैसे हम Diwali मिलते हैं, गले मिलते हैं, इस तरीके से पड़ोसी भाई भी जो है वो आपस में इस तरीके से गले मिले और इस खित्ते को अमन का गहवारा बनाए, तो ये ज्यादा जो है वो बेहतर होगा। Thank you very much for wishing us the Diwali. Thank you very much Kumar Maheshwari, Diwali की आपको भी शुभकामनाएँ हो। बिल्कुल मुसलमान भी हमारे साथ होते हैं। हम जैसे ईद में उनके साथ इकट्ठे होते हैं, ऐसे ये Diwali में हमारे साथ इकट्ठे होते हैं। यही भाईचारा है, यही इंटरफेथ है और इस चीज की जरूरत है। ये सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान के लोग ये सोचते हैं, मगर अगर आप अमेरिका में चले जाएँ, आप लंदन में चले जाएँ, वहाँ पे कोई Diwali और ईद का तफात नहीं होता है। वही Diwali को रेस्पेक्ट होती है, वही उसको रेस्पेक्ट होती है। रूबी, यही तो मैं कह रहा हूँ कि आप जो फैक्ट्स हैं उसके हवाले से बात करें, मगर आप फैक्ट से हटके अगर आप एक दूसरे को इस तरीके से आप कहेंगे कि बाबा इंडिया जो है वो इंडिया कहेगा कि पाकिस्तान एक, मैं समझता हूँ ये मुनासिब जो है इसका जवाब नहीं है। मुनासिब जवाब ये है कि एक दूसरे मुल्क को उसका हक दिया जाए और कश्मीर को उनका हक दिया जाए। देखिए, कश्मीर आज एक डेढ़ साल से कर्फ्यू लगना, उसकी आवाज को बंद करना, जो रेजोल्यूशन कौन किसने कौन गया था वहाँ पे अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर, तो कम से कम अपने लोगों का अपना ही रेजोल्यूशन और उसको जो है जिस तरीके से आ, वो वायोलेट कर रहे हैं, मैं समझता हूँ ये गलत है। शारदा बिल्कुल मैं गया था वहाँ पे, हमने उसको डेवलप भी किया है शारदा पीठ टेंपल को, और मैं दोबारा जो है वो अभी जाऊँगा उधर मंदिर के ऊपर। और मगर आज दुख हुआ है कि वहाँ पे शारदा के ऊपर जो है वो गोलाबारी की गई है, नीलम वैली के ऊपर गोलाबारी की गई है इंडिया की तरफ से, और वो भी आम पब्लिक के ऊपर। तो इससे ज्यादा जो है वो बड़ी ये Diwali के दिन के ऊपर, और ये कल हुई है Diwali के दिन के ऊपर, कम से कम ऐसे बड़े दिन के ऊपर ऐसा काम करना जो खुदा भी कभी इनको माफ नहीं करेगा।
देखिए अतुल, पाकिस्तानी हिंदूज को फ्रीडम है, मगर ये मैं नहीं कहता कि यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम हर जगह पे फाइव परसेंट है, थोड़ा बहुत फोर्स्ड कन्वर्जन का इशू है दो तीन लोगों की वजह से, मगर एक ही सिर्फ यहाँ पे प्रॉब्लम है मेरी नजर से, वो है इवैक्यूई ट्रस्ट प्रॉपर्टी बोर्ड। वो हमारी हुकूमत को उसका अजाला करना चाहिए। मैं माजी में भी बोलता आ रहा हूँ, आज भी बोलता आ रहा हूँ कि इवैक्यूई ट्रस्ट का चेयरमैन जो है वो हिंदू होना चाहिए और वो हमारी कम्युनिटी के साथ बिल्कुल नाजायजी है। और ये आखिर तक मैं कहता आऊंगा कि क्योंकि जब तक हिंदू नहीं बनेगा तब तक जो है ये, और ये अकॉर्ड बना हुआ है लियाकत अली खान और जवाहरलाल नेहरू के बीच में फोर्थ अप्रैल 1956 का ये अकॉर्ड हुआ था और उसको आज तक उन्होंने इम्प्लीमेंट नहीं किया। इंडिया में इम्प्लीमेंट हुआ है, यहाँ पे इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है, उसको इम्प्लीमेंट करना चाहिए। मगर ये उससे बढ़कर हम बात करें, हम तो ये बात करें कि खित्ते के अंदर अमन कैसे लेके आए। ये तो कोई हमारा धर्म नहीं समझाता कि आप अल्ताफ हुसैन को पैसे दें और उनके लोगों को खरीद करें, और हमारे लोग भी, उनको भी सोचना चाहिए। बाहर से मुल्क से कोई भी बंदा आके यहाँ पे दहशतगर्दी नहीं कर सकता जब तक हमारे अंदर से कोई बंदा मिले। और ये गद्दार हमें अगर कहना है तो ऐसे लोगों को गद्दार कहना चाहिए जो इस तरीके से बाहर बिक जाते हैं और आके अपने लोगों के आके खून बहाते हैं, उनको गद्दार कहना चाहिए कि जो लोग, और उनको इधर भी हिसाब देना पड़ेगा उधर भी हिसाब देना पड़ेगा, तो उनको आप जरूर गद्दार कह सकते हैं। और ऐसी चीजें हमें हमारा धर्म नहीं सिखाता है। जी thank you very much. ये मेरी राजेश ये ड्यूटी थी और मैं समझता हूं कि पाकिस्तान हिंदू काउंसिल के कोऑर्डिनेटर पूरे पाकिस्तान में मौजूद हैं, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर मौजूद हैं। और इसी तरीके से मैंने अभी क्रिश्चियन कम्युनिटी को भी नेटवर्क उनका भी बनाया है कि मैं उन लोगों को भी लाइन पे रखूं और उनकी सिक्योरिटी के हवाले से भी। तो ये हम आगे चल के और बेहतर तरीके से जो है वो उसको देखेंगे। और सांगड़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर आप लोगों ने भी जो जिस तरीके से सिंध में सांगड़ में जिस तरीके से मेहनत की है, आपको भी शाबाश और आप सबको Diwali की शुभकामनाएं। तो मैं आज आखिर में दोबारा मेरी तरफ से यही मैसेज होगा कि आए बड़े दिन के ऊपर बड़ा दिल करके, बड़ा जिगर करके इस खित्ते के अमन के लिए आगे बढ़े, लोग की आवाज को दबाए नहीं, उसकी आवाज का सहारा बने, हक और सच की बात करें, अंधेरे के ऊपर रोशनी करें।
लोगों को बंद किए, लोगों को पिंजरे से बाहर निकालें। हमें जब किसी का सदका करना होता है तो पक्षी पिंजरे में बंद होते हैं तो उसको बुला के कहते हैं कि इन पक्षियों को आज़ाद करो, वो हम सदका करते हैं। फिर जब उनको हम ये हमारे मज़हब में सदका है तो फिर हम लोगों को बंद करके उनको बीमारी में भी बाहर नहीं निकलने देते हैं। मैं समझता हूँ ये हमारा धर्म हमें इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता है। बिल्कुल सर, वक्त आएगा और आपको भी हम बुलाएंगे और आपकी भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा कोशिश है शारदा पीठ के ऊपर, और जल्दी इस मंदिर को इस वक्त हमने काफ़ी इसके ऊपर खर्चा भी किया है, इसको डेवलप भी किया है, आगे चल के करेंगे। अब मैं दोबारा जाऊं कहीं ऐसे नहीं गोलाबारी जो की है कहीं मंदिर को दोबारा न कहीं नुकसान रसा हो। और आप अपने मुल्क में भी ये बात करें वहां पे भी कि खुदारा ये गोलाबारी बंद करें, ऐसे नहते हुए बच्चों का खून नहीं बहाएं। मुझे आज भी उस नीलम वैली के लोगों की मोहब्बत वो जो मुझे मिली और जो उनका प्यार भरा जो मैसेज था आज भी मुझे याद है। मेरी कोशिश रहेगी कि दोनों मुल्कों के बीच में आके माहौल को बेहतर करें, क्योंकि अब कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद इंडिया के पास अब कोई जवाब नहीं है कि इस डोजियर का जवाब दे सके, मगर कम से कम आके अजाला ये करें कि हम माजी को बुलाकर हम आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं, यही मैसेज दें। तो मैं समझता हूँ ये दोनों मुल्कों की कम्युनिटी चाहती है कि इस तरीके से हम आगे बढ़ें और एक दूसरे के दुश्मन नहीं, एक दूसरे मुल्क के दोस्त बने। आप सबको Diwali की शुभकामनाएं और आप सबका शुक्रिया जो मेरे साथ ऑनलाइन थे। दोबारा हफ्ते के बाद नए टॉपिक के साथ हम दोबारा शामिल होंगे। Thank you very much, शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।